आज आप देख रहे हैं हमारा pregnant women food special और इसमें अब बारी आती है फिश की क्योंकि फिश खाने में तो अच्छी होती है टेस्टी होती है लेकिन इसमें जो प्रोटीन होता है उसकी वज़े से pregnant ladies के लिए बहुत बढ़िया है अगर आप फिश खाते हैं तो बहुत ही अच्छी अच्छी बाट है तो फिश तयारी करते कांव से पज़े कोज से इधो आरी पदाथे ए इसको बनाना कैसे है चली में आपको बता देता हूं इसमें जो फिश हमने ली है वह है पॉनफ्रित और पॉम्फ्रित को बॉनलिस कि हैं यदि आप नहीं जो जहां से मचली आप लेते हैं, फिश जहां से खरीते हैं, वहाँ पर आप उनको बोले, तो फिश आपको बोनलिस करके दे देंगे यह जो फिश के फिले हैं, इसको एक मसाले के अंदर एक मैरिनेट के अंदर लगाना है हमने ये marinade क्या है मैं आपको बताता हूँ इसमें क्या-क्या डला हुआ है मेन तो इसके अंदर है नारियल या नारियल का मसाला है और उसके साथ खूब सारा धनिया अब धनिया आप जानते हैं हरा धनिया होता है और इसमें काफी iron रहता है जो pregnant women के लिए काफी अच्छा होता है और जो coconut है उसमें भी काफी protein है वो भी काफी अच्छी quality का protein है इसके साथ इसमें नमक और क्या डाला हुआ है जो paste है उसके अंदर हरा धनिया नारियल, हरी मिर्च थोड़ा सा जीरा और अब मैंने नमक डाल दिया और इसके साथ हम डालते है नीम्बू का रस और हाँ ये जो हमने बनाया है पीस्ते समें थोड़ा सा लसन भी डाला है वो टेस्ट तो होना ही जाए इसके अंदर ये इसे अच्छी तरह से मिक्स कर दिया हमने और फिश के पीसिस इसके अंदर और ये जो फिश है इसका नाम है पातरानी मच्छी वो इसलिए क्योंकि इसको हम बनाते हैं केले के पत्तों में केले के पत्ते ले ले और आप इसको काट ले और ये जो फिश है इसका पीस ले लिया हमने और ये जो नारियल का मसाला है थोड़ा ये भी डाल दिया उपर से और इसे फोल्ड कर देते हैं ये जो पातरानी मच्छी है इसे स्टीम भी किया जा सकता है और इसे आप तवे पे भी पका सकते हैं ये देखिए ये पार्सल तयार हो गया अब तवे पकाने के लिए ये तेल थोड़ा सा तेल तवा गरम हो गया है और अब ये जो पातरानी मच्छी है इसे हम रख देते हैं पकाने के लिए अब ये जो फिश है इसे हम पलट लेते हैं यहाँ पर तो हम तवे पे बना रहे हैं जैसे मैंने आपको बताया आप चाहें तो इसको स्टीम भी कर सकते हैं स्टीमर ले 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 पानी डाले और इसको रख के स्टीम कर ले पकने में ज़्यादा समय नहीं लगता है फिश जो है बहुत जल्दी पक जाती है तो इसलिए ये जो रेसिपी है बहुत ही कमाल की रेसिपी है दिखने में भी अच्छी, खाने में भी अच्छी और सेहत के लिए भी अच्छी पलड लेते हैं और अंदर मसाले में फिश पूरी तरह से पक जाएगी हाँ प्रेगनेंट विमन के बारे में बात कर देते हैं उनकी डाइट के बारे में बात कर देते हैं प्रेग्नेंसी के समय जो आइडियल वेट गेन है वो कितना होना चाहिए करीब 10 से 12 किलो इससे जादा नहीं मैं जानता हूँ कि बहुत सारी बहुएं जो है वो बहुत परिशान हो जाती है अपनी सास से अपनी माउं से कि वो कहती रहती कि खाएं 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 और वजन इतना जादा बढ़ जाता है कि परिशानी हो जाती है इस समय मैं जानता हूँ बहुत सारी और प्रॉब्लम साथ में हो जाती है कुछ लोगों का वेट बढ़ जाता है लोगों का शुगर लेवल बढ़ जाता है तो खाने में ध्यान रखना चाहिए तो जो आपका वेट गेन है वो 10 से 12 किलो तकी होना चाहिए वैसे आपकी जो डॉक्टर है उसके टच में रहें क्योंकि आपकी जो कंडिशन है उसके हिसाब से वो आपको गाइड करते रहें सिरफ ध्यान इतना रखना है कि आप जो डॉक्टर कहें उसको माने जरूर वो इसलिए क्योंकि इसमें सिरफ आपकी जिंदगी नहीं आपके बच्चे की जिंदगी भी निर्बर करती है कि कैसी रहेगी स्वस्थ जीवन रहेगा या नहीं जी हां शुरुवात वहीं से होती है अब यह जो फिश है एक बार फिर पलट लेता हूं मैं और काफी गरम हो चुकी है यह और अब इसको आपने निकाल का सर्व करना है ऐसे सर्व नहीं करें आप जब भी सर्व करना हो गरमा गरम तयार करें और इसी में ही इन पत्तों में ही सर्व करें खोल के बिल्कुल सर्व नहीं कुछ लोग गलती कर देते हैं कि खोल के प्लैटर में डालते हैं उतने में ना सिर्फ जो मचली है उसका स्वाथ चला जाता है ठंडी भी हो जाती है उसकी जो प्रेजंटेशन है वो भी बिल्कुल नहीं रहती है आप इसी तरह से गरमा गरम पत्तों में फिश को दें और जिसको खा जे जितने भी प्रेइग्नट विमन है बिस कोई 5 एसके इसके बाद एक बहुत ही फॉश्टिक खीर बनाने वाला हुम्हें जिसके इंदर फोलक एसिड़ बहुत होता है जआ जितने भी प्रेइग्नेट विमन है डॉक्टल हमेशा कैपसुल गाली फोलक nacid की ज़रूर देत रसुछ केले के बत्ते एकक नारियल और श्रम की पेस्टू के लिए योग न्यरो और श्रार टर्बार्य क मिλλा लें एक केले के पत्ते के उपर मैरिनेट किये हुँ फिश के पीस उसको रखें चाहे तो उपर से थोड़ी सी पेस्ट और रखकर इसे मोड़कर बन कर ले अब एक तवे को गरम कर ले उपर से तेल डाल कर इस फिश के बार्सल को दोनों तरफ से पकाए जब केले के पत्ते थोड़े सुनेरे होने शुरू हो जाए और फिश अंदर से पक जाए तब इसे निकाल कर इसे गर्मा गरम सर्व करें